भारत वर्स का जन मानश अयुद्या में राम मंदिन मुमार के बख्ष में बना हुआ है। अबान राम सुर्त्धा और विश्वास की चीज है। इसलिए चाहे रागिरिता हो। चाहे कारिपाल का हो, चाहे रियाईपाल का हो, चाहे द्धाय का हो। सभी को हमेशा जन भावनाओं का आदर करना चाहिए। राम जनम हुमी भगवान राम का मंदिर अयोध्या में जरूर बनेगा। और स्रद्धे योगी आदित जनाज के हातों से ही सला न्यास होगा। इसमें कहीं कोई संद्य है नहीं। पार्लेमेंट के चुनाब से पहले और देखेए योगी जी खुद एक संत हैं। वो जिश्ते ने उनका महूत निकल जाएगा उसी दिन सला न्यास हो जाएगा। आयोध्या में हमेशा से शाधू चंत आए हैं। बृजभूमी में हमेशा से शाधू चंत आए हैं। जब 15-15 करोड हमारे कुम्भू में, महाकुम्भू में जंत और श्रदालू आते हैं। आज तक महाँ पत्ता नहीं हिला। तो अयोध्या में यदि हजार और लाग की तादाज में शंत आ जाएं। तो किसी को खत्रा होने का प्रश्न ही बैदा नहीं होता। और योगी जी ने जो इतना बड़ा सुधार कानून व्यवस्था में किया है। प्रतेक ब्यक्ति को शुरक्षा की गारंटी दी है। इसलिए अयोध्या में किसी भी प्रकार की, किसी ब्यक्ति को शुरक्षा का खत्रा होने का सवाल ही नहीं। स्मादी इसलिए इसलिए का शुरक्षा